एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? एक उम्मीद है, एक आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे, लेकिन जिस प्रकार से हमारे देश में अभी कोरोना की संख्याएँ बढ़ रही हैं वो थोड़ा चिंता का सबक बना हुआ है। आप सतर्क रहिए और इसको सीरियसली लीजिए और अपना ध्यान रखिए और घर में रहिए। लेकिन आज, आज हम किसी सिलेबस की बात नहीं करेंगे, आज हम किसी चैप्टर की भी बात नहीं करेंगे, आज हम किसी पैटर्न की बात नहीं करेंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे जो आज के समय में सबसे बड़ा मुद्दा और चिंता का विषय बना हुआ है, वो है डिप्रेशन। बहुत सारे खबर हमको अभी पिछले कुछ दिनों में सुनने को मिली है which really made us shocked, which really gave us very negative vibes, negative feelings that gave us. But my dear students, my viewers, आप जो कोई भी हो, ये बहुत ही खतरनाक समय चल रहा है, इसमें अपने आप को सकारात्मक रखना सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। जब तक आप खुद को नहीं पहचानते हो ना, दुनिया आपको कभी नहीं पहचानेगी। आप खुद पे विश्वास रखिए, खुद की पहचान बनाइए, दुनिया वाले खुद आपको जान जाएंगे। एक छोटी सी कहानी लेकर आया हूं। इस कहानी के जरिए हम समझेंगे कि डिप्रेशन से ओवरकम कैसे हो सकते हैं, डिप्रेशन से छुटकारा कैसे हम पा सकते हैं। ये कहानी है एक लड़के की, एक कहानी सच्ची घटना पर आधारित है। ये कहानी एक लड़के की, किसान का बेटा, गांव में क्रिकेट का बहुत ज़्यादा शौकीन, बॉलिंग करने में वो बहुत ज़्यादा उसको लगाव था, मतलब वो पूरा जी जान डाल देता था, दिन भर खेलता था। उसकी लगन और मेहनत देख के गांव वालों ने उसके पिता से कहा आप इसको क्रिकेट सिखाइए। उसके पिता ने खेत बेचकर जो पैसे जमा किए थे वो निकालकर इसको नेशनल एकेडमी में इसका एडमिशन कराया। लड़का चला गया गांव छोड़कर और छह महीने के अंदर उसने अपनी अलग पहचान बनानी शुरू कर दी। रफ-, गेंद में रफ्तार बहुत तेज थी, बल्लेबाज खड़े के खड़े ध्वस्त हो जाते। लेकिन कहा जाता है ना, जब एक सूर्य खूब चमकने लगता है तो लोगों को जलन ज़्यादा होने लगती है और वो चाहते हैं कि कब वो सूर्य ढले। जो सीनियर्स थे ना, वो उसको पसंद नहीं करने लगे, वो उसको नापसंद करने लगे। उन्होंने कहा कि you are not doing well, you are not a proper bowler, you are not conventional, your technique is different, you are going out of the box, ऐसे तुम सस्टेन नहीं कर पाओगे लंबे समय तक क्रिकेट में। मतलब उसके सीनियर्स उसके टैलेंट से जलने लगे और उसको डीमोरलाइज करने लगे, उसको डीमोटिवेट करने लगे। और वो बच्चा अभी नया नया था उस क्षेत्र में, उनकी बातों को दिल पे लेने लगा। And gradually he started implementing new things in his bowling skills और उसका रिदम, उसका लाइन लेंथ सब खराब होने लगा।
धीरे धीरे और स्थिति चौपट होने लगी। उसने दोस्तों से दूरियां बनाई, घर पे बात करना बंद कर दिया and he started living in isolation, अकेला रहने लगा। इवन स्टेडियम भी जाना बंद कर दिया, प्रैक्टिस भी बंद कर दी उसने, क्योंकि उसके सीनियर्स और बाकी लोग उसको जलते थे और लोगों ने कह दिया कि तुम ऐसे ज़्यादा देर तक सस्टेन नहीं कर पाओगे, सर्वाइव नहीं कर पाओगे क्रिकेट में, और कोच भी जल्दी ही तुमको यहाँ से भगा देगा। और वो लड़का उनकी बातों को दिल पे लेते हुए बहुत डिप्रेशन में जाने लगा। ही स्टार्टेड overthinking, और overthinking ही डिप्रेशन का कारण है। सोचते सभी हैं, लेकिन जब आप ज़्यादा सोचेंगे, ज़्यादा दिमाग लगाएंगे निगेटिविटी में, तो वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है, आदत बन जाता है। और जब ये overthinking आदत बनता है तो वो हमारे थॉट्स को, हमारे लाइफ को कंट्रोल करने लगता है और तब हमारा लाइफ चौपट होने लगता है। वो लड़का किनारे हो गया, ना प्रैक्टिस करता, ना घर वालों का कॉल रिसीव करता, ना दोस्तों की बात सुनता, वो एकदम अकेला सा हो गया। वो समझ में नहीं आता करे तो करे क्या, घर से मैं पैसे ले चुका हूं, पिताजी जमीन बेच चुके हैं, किस मुंह लेके मैं जाऊंगा गांव में, यहाँ पे सीनियर्स भी ऐसे ऐसे बोल रहे हैं। वो एक महीने तक प्रैक्टिस नहीं किया। एक दिन उसके कोच ने बाकी टीममेट से पूछा, वो लड़का क्यों नहीं आ रहा है? लड़कों ने कहा कि सर पता नहीं, वो किसी का कॉल नहीं रिसीव कर रहा है, घर पे बात हुई, घर वालों से भी नहीं बात कर रहा है वो। कोच ने कहा उसको एक लेटर लिखो, उसके जहाँ रहता वहाँ डाल दो कि कोच ने तुम्हें अगली संडे, अगले संडे को सुबह अपने घर पे बुलाया है, कुछ सिलेक्शन से रिलेटेड बात करनी है। लेटर उसके घर पे पहुंचा दिया गया जहाँ पे शहर में रहता था, और संडे को सुबह वो आया कोच के पास। तो कोच जो अपने घर के पीछे एक जानवरों का तबेला था, बहुत अलग-अलग जानवर थे, वहाँ पे वो खड़े थे। वहाँ लड़का वहाँ गया तो देखा सर यहाँ पे क्यों खड़े हैं, अक्सर तो यहाँ ये मिलते नहीं, वो अक्सर मिलते हैं क्रिकेट ग्राउंड पे प्रैक्टिस के पास, यहाँ क्या कर रहे हैं? तो उसने गया, बोला सर हाँ सर बताइए, आप बात करना चाहते हैं? कोच ने कहा कहाँ रह रहे हो बेटा तुम, कोई अता पता नहीं है तुम्हारा। तो लड़के ने कहा नहीं सर कुछ नहीं, थोड़ा तबीयत सही नहीं था, मैं घर पे था। फिर लड़के ने देखा कि खूब सारे आगे गधे थे बंधे हुए थे और उसी में घोड़ा भी बंधा हुआ था। तो लड़के का ये क्या सर, यहाँ पे आपने ये घोड़े को क्यों बंधवा रहे हैं, ये तो गधों का झुंड है, इसमें घोड़ा क्या करेगा, घोड़ा तो रफ्तार का दीवाना है, रफ्तार के लिए जाना जाता है, करोड़ों लगते हैं उस पर, ये गधा में जाएगा तो उसकी तो लाइफ चौपट हो जाएगी। तब जो कोच ने बात कही वो जरा ध्यान से सुनिएगा। कोच ने कहा तुम भी तो वही कर रहे हो, गधों की बात में आके घोड़े जैसी ताकत भूलते जा रहे हो तुम।
जिन, जिनकी बातों को तुम विश्वास करो, मुझे सब पता है कि सीनियर्स क्या कर रहे हो, बाकी क्या कर रहे हो, तुमसे जलन है उनको। गधों की बात में आओगे तो घोड़े की रफ्तार गधों से भी खराब हो जाएगी। अपने कैलिबर को पहचानो। और यदि अगर आपके दिमाग में कुछ चल रहा है तो आप जो आपके करीबी हैं, आप उनसे बात करिए। अक्सर डिप्रेशन में इंसान तभी भी जाता है ना जब उसके खुद के अपने उसे समझते नहीं है, तो जाए तो जाए कहाँ। लेकिन किसी ना कोई एक ना एक होता है जो आपकी सुनता है। और कोच ने कहा तुम भी तो वही कर रहे हो, घोड़े जैसी ताकत, घोड़े जैसी रफ्तार को तुम गधों की बातों में आके बर्बाद कर रहे हो। उस बंदे को बात समझ में आ गई और अगले दिन वो ग्राउंड पे एक नए जोश और उमंग के साथ पहुंचा और लगातार प्रैक्टिस किया। रणजी में सिलेक्शन हुआ, वो इंटरनेशनल भी खेला, अब वो रिटायर हो चुका है और उसकी क्रिकेट एकेडमी भी है। तो मेरे प्यारे बच्चों या जो कोई भी वीडियो देख रहा हो, यदि आपको overthinking है, कोई डीमोटिवेट, कोई डीमोरलाइज कर रहा है, आपके थॉट को कुचल रहा है और आपको किसी से बात करने की नहीं मन कर रहा है, then speak up. If nobody is listening, I am here. You can mail me, I will just give my email on my description. या आप अपने करीबी लोगों से बात करिए जिससे आप दिल खोल के बात करते हो। आप बात करिए, सॉल्यूशन आएगा। बिकॉज ये लाइफ जो है ना बहुत प्रीसियस है। आप खुद सोचो, जिंदगी अगर अंत हो जाए तो आपके खुद जीवित माता पिता क्या गुजरेगी उन पे, आप इमेजिन करके देखो, ऐसे ख्याल खत्म आ जाएंगे। तो छोटी सी कहानी है, ऐसे डिप्रेशन आता है, लेकिन जब आप खुद को पहचानते हो, खुद की काबिलियत पे आपको यकीन होता है, तो डिप्रेशन खुद डिप्रेशन में चला जाता है। आज के लिए इतना ही। आप घर पर रहिए, ख्याल रखिए, ज़्यादा मत सोचिए, खुश रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, stay at home.